नमस्कार। जब भारत में अठारह का स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, तब गुजरात के काठियावाड़ में एक सनातनी मानव गोकुलदास मेघजी पूंजा के यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ, जिसका नाम था जीना भाई पूंजा। युवा होने पर जीना भाई का विवाह मीठी बाई से कर दिया गया। कुछ समय के उपरांत धन का लोभी जीना भाई अपने परिवार के सनातन संस्कारों को भूलकर मछली मारने का व्यापार करने लगा। जीना भाई के इस कुकृत्य से रुष्ट होकर शुद्ध सनातनी आदर्शों पर चलने वाले गोकुलदास पूंजा ने उसे अपने परिवार से पूर्णतः बहिष्कृत कर दिया। परिवार से बहिष्कृत किए जाने के बाद जीना भाई ने अपनी तामसिक प्रवृत्ति के कारण मस्त खरवंशी हो जाने का निर्णय किया और वो अपनी पत्नी मीठी बाई के साथ मानवता को त्याग कर सदा सदा के लिए मस्त खरवंशी मल्लेच्छों में शामिल हो गया। मस्त खरवंशी होकर जीना भाई और उनकी बीवी ने साढ़े चौदह सौ वर्षों से अनवरत चल रहे मस्त खरवंशी खुदाई आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया, जिसके परिणाम स्वरूप शक्ति स्वरूपा से खेत स्वरूपा बन चुकी मीठी बाई ने सात पिलूरे पिलूरियों को जन्म दिया। इन्हीं में से एक पिलूरा था मोहम्मद अली जिन्ना, जिसे कि Pakistan का संस्थापक माना जाता है। सनातन द्रोही जिन्ना भाई के इस कुपुत्र मोहम्मद अली जिन्ना को Pakistan बनते ही Pakistan के असली मस्तकरवंशी जंतुओं ने तुरंत आसमानी कोठा नंबर बहत्तर बटा सात सौ छियासी में भेज दिया था और इसी के साथ पुंजा परिवार के कुल कलंक सनातन द्रोही जिन्ना भाई की वंश बेल को भी प्रकृति ने नष्ट कर दिया। मोहम्मद अली जिन्ना के बाद से लेकर आज तक Pakistan में निरंतर चल रहे सत्ता संघर्ष के उपरांत अब Pakistan को पहली बार एक ऐसा उपयुक्त राष्ट्रपति मिल गया है जिसे कि कोठा नंबर बहत्तर बटा सात सौ छियासी से स्वयं आकर पद और गोपनीयता की शपथ दिलवाई है।
अच्छा मुझे काफ़ी दिन से ख्वाब आ रहा था। मैं बहुत परेशान था कि ख्वाब आ रहा है और मैं क्या करूं। उसके अंदर क़ायद आज़म अल्लामा इकबाल ने बहुत जज़्ब और जलाल से मुझे कहा कि तुम क्यों नहीं अमल करते, हमारी बात सुनो और टीवी स्टेशन पे या मतलब मीडिया के पास खबर पहुँचाओ और अखबार पे खबर लगा दो। मैंने कहा मुझे कोई ताकत नहीं, परोच नहीं। और उन्होंने फरमाया कि हम तुमसे हलफ लेते हैं, हम तुमको Pakistan का सदर बनाते हैं। उन्होंने मुझसे हलफ लिया, चार सूरतें कुरान पाक सुनी और हलफ ले लिया और मुझे सदर Pakistan बना दिया। उन्होंने कहा कि तुमने हज़रत दाता साहब की दरबार पे चादर चढ़ानी है और अल्लामा इकबाल के दरबार पर भी चादर चढ़ानी है और उसके बाद टीवी स्टेशन पर खिताब करना कौम से। अच्छा, खुदा हाफिज़।
आ गया तू जवान हो।
एक से बढ़कर एक महागंड मरे मस्त खरवंशी पशुओं से भरे रेवड़ राष्ट्र Pakistan में घटित होने वाली इसी प्रकार की रोचक, मनोरंजक एवं हास्यास्पद घटनाओं से संबंधित अनेकों चलचित्र आप हमारे दूसरे चैनल topi d tok पर जाकर भी देख सकते हैं। topi d tok channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। साथ ही दर्शाए जा रहे आपके अपने फेसबुक पेज से भी आप अवश्य जुड़ें और इस फेसबुक पेज को अपने सभी मित्रों से साझा करें। फेसबुक पेज का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। अपने इस चैनल को यथासंभव सहयोग कर इसे और अधिक सक्षम बनाने का प्रयास करें। इस चलचित्र के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले चलचित्र में। तब तक के लिए सबको बम बम।